हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो देखिए दोस्तों, आज हम लोग क्या करने वाले हैं, तो Practice Set 2.1 का जो क्वेश्चन नंबर वन है ना, इसको हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग को बता दूं कि ये हमारा pythagoras theorem का लेक्चर नंबर टू है। इसके पहले मैंने लेक्चर नंबर वन का वीडियो अपलोड किया था, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें मैंने Practice Set 2.1 का पूरा बेसिक अच्छे से समझाया है, ठीक है। तो पहले आप उस वीडियो को देखिए, फिर यहाँ पर आइए, ओके। तो चलो फिर देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन को। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, तो देखिएगा ये किसके ऊपर बेस्ड है, मैं आपको बताती हूँ। ये ना हमारा पाइथागोरियन ट्रिपलेट के ऊपर बेस्ड है। पाइथागोरियन ट्रिपलेट क्या होता है मैंने आपको समझाया था लेक्चर नंबर वन में। तो देखो इसका क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है कि identify with reason which of the following are Pythagorean triplets, यानी कि जैसे यहाँ पर कुछ ट्रिपलेट दिए गए हैं, ट्रिपलेट मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ थ्री नंबर्स, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रुप दिया गया है तीन तीन नंबर्स का, बराबर। तो अब आपको इसमें क्या करना है ना, जैसे यहाँ पे आपको फाइंड करना है, मतलब रीजन के साथ बताना है कि इसमें से कौन से पाइथागोरियन ट्रिपलेट है और कौन से नहीं है, ठीक है। अब ये हम कैसे करेंगे, चलिए समझते हैं। तो देखो दोस्तों, हम एक एक करके सारे जो ट्रिपलेट्स हैं उनको पहचानेंगे। तो पहले हम फर्स्ट वन देखते हैं। तो यहाँ पे ग्रुप ऑफ थ्री नंबर्स क्या क्या दिया गया है, थ्री, फाइव और फोर, बराबर। अब इसे कैसे सॉल्व करना है समझिएगा ध्यान से, देखो बहुत सिंपल है। इसमें आपको क्या करना है, पहली बात तो यहाँ पे लिख देना सॉल्यूशन, और फिर उसके बाद देखो एग्जाम में ऐसे ही लिखना जैसे मैं आपको बता रही हूँ। अब ये तीनों नंबर्स को आप लिख लेना थ्री, फाइव एंड फोर ऐसे करके, ठीक है। अभी आप क्या करोगे, इसमें देखोगे कि सबसे बड़ा वाला नंबर कौन सा है, थ्री, फाइव और फोर में ग्रेटर नंबर कौन सा है दोस्तों, फाइव हमारा बड़ा नंबर है। तो हम यहाँ पर फाइव को लेंगे और इसका ना स्क्वायर कर देंगे। क्या करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे। तो फाइव का स्क्वायर बोलो कितना आता है बच्चों, ट्वेंटी फाइव आता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लिख देना इसको इक्वेशन नंबर वन। अब क्या करना है, जो बचे हुए दोनों नंबर्स है ना उनके स्क्वायर का सम करोगे, ठीक है। तो बचे हुए दो नंबर्स कौन कौन से हैं, थ्री और फोर। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे थ्री का स्क्वायर करेंगे और फिर इधर हम फोर का स्क्वायर करेंगे। तो थ्री, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, फोर का स्क्वायर क्या होता है दोस्तों, सिक्सटीन। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए, प्लस कीजिए, कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे लिख देना इक्वेशन नंबर टू। तो देखो इक्वेशन नंबर वन और टू से हमें क्या समझ में आ रहा है, फ्रॉम वन एंड टू। तो वन और टू से हमें एक बात समझ में आ रही है कि बड़े नंबर का स्क्वायर जो बचे हुए दोनों छोटे छोटे नंबर्स हैं उनके स्क्वायर के सम के इक्वल है। और पाइथागोरियन ट्रिपलेट के लिए यही तो कंडीशन थी कि जैसे हमारे पास ग्रुप ऑफ थ्री नंबर्स हैं तो उसमें से सबसे बड़े वाले नंबर का स्क्वायर अगर बचे हुए दोनों नंबर्स के स्क्वायर के सम के इक्वल आता है तो फिर ऐसे नंबर्स को हम क्या कह सकते हैं दोस्तों, पाइथागोरियन ट्रिपलेट कह सकते हैं। तो यहाँ पे तो वैसे ही हो रहा है ना, बड़े वाले नंबर का स्क्वायर जो बचे हुए दोनों छोटे वाले नंबर्स हैं उनके स्क्वायर के सम के इक्वल आ रहा है, है ना। देखो ना भाई, ये भी ट्वेंटी फाइव, ये भी ट्वेंटी फाइव, यानी हम क्या कहेंगे, ये जो तीनों नंबर्स हैं, मतलब ये जो ट्रिपलेट यहाँ पर दिया गया है ये हमारा पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, ठीक है। तो चलो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि पहले लिखेंगे फ्रॉम वन एंड टू। वन और टू से हमें क्या समझ में आया, तो वन और टू से हमने एक बात समझी कि फाइव का square which is equal to four square plus three का स्क्वायर, ठीक है, three square plus four square, यहाँ पे थ्री पहले है, चलो थ्री हम लिख लेते हैं।
थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, ओके। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, सो देयरफॉर ये जो तीनों नंबर्स हैं यानी कि थ्री, फाइव एंड फोर, ठीक है, ये ये वाला जो ट्रिपलेट दिया गया है ये क्या है बच्चे, ये हमारा पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। तो क्या लिखेंगे, इज अ पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ठीक है, पाइथागोरियन, स्पेलिंग देख लेना अच्छे से, triplet, T R I P L E T, ठीक है, ट्रिपलेट है कि नहीं, पाइथागोरियन, ये देखो यहाँ पर स्पेलिंग मैंने सही लिखा हुआ है, बिल्कुल सही लिखा है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट ये है। तो बस ऐसे करके आपको पहचानना है। बताओ कितना आसान था, नहीं कर पाओगे, कर लोगे ना। चलो अब एक और क्वेश्चन देखते हैं, यानी कि इसका सेकंड सब क्वेश्चन आ जाइए साइड में, आपको यहीं पे करके बता देती हूँ, आ जाओ। ये हो गया हमारा सेकेंड सब क्वेश्चन। चलिए देखिए दोस्तों, अब इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले ये हमारा जो सेकेंड सब क्वेश्चन है हम लिखते हैं इसको। तो इसमें हमारे पास तीन नंबर्स हैं, फोर, नाइन एंड ट्वेल्व, ठीक है। तो चलो इसका सॉल्यूशन पहले यहाँ पे लिख देंगे, फिर वो तीनों नंबर्स को ना यहाँ पे हमें लिखना होगा। तो कौन कौन से तीन नंबर्स हैं भाई, फोर, नाइन एंड ट्वेल्व, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, जो सबसे बड़ा वाला नंबर है उसका स्क्वायर कर देंगे। तो which number is greater, twelve सबसे बड़ा है, इसका स्क्वायर करोगे बच्चे कितना आएगा, वन हंड्रेड एंड फोर्टी फोर। इसको आप लिख देना इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। फिर जो बचे हुए दोनों नंबर्स हैं उनके स्क्वायर का सम करो। तो पहला नंबर यहाँ पे क्या है भाई, फोर है, फोर का स्क्वायर करो, फिर जाके ये जो नाइन है दोस्तों नाइन का स्क्वायर करो। तो फोर का स्क्वायर करोगे तो सिक्सटीन आएगा, नाइन का स्क्वायर करोगे तो एटी वन आएगा, ठीक है ना, इतना ही आएगा, देख लो अच्छे से। फिर इन दोनों को प्लस करो तो बताओ कितना आएगा, एक एक मिल करके दो हो जाएगा, ठीक है, नहीं एक नहीं सॉरी, ये देखो छह एक मिल करके सात और आठ एक मिल करके नौ, यानी कि नाइन्टी सेवन। ये हो गया दोस्तों हमारा इक्वेशन नंबर टू, बराबर। तो अभी इसमें हम क्या देख पा रहे हैं, वन और टू से देखो हमें क्या समझ में आ रहा है, from one and two, one और टू से हमें ये समझ में आया कि बड़े वाले नंबर का स्क्वायर जो बचे हुए दोनों छोटे छोटे नंबर्स हैं उनके स्क्वायर के सम के इक्वल नहीं है। देखो इसमें इक्वल था इसीलिए हमने कहा कि ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, बट यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है। देखो ये ट्वेल्व का स्क्वायर वन वन फोर्टी फोर और ये four square plus nine square कितना आ रहा है, नाइनटी सेवन, यानी कि ये दोनों तो इक्वल नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, वन एंड टू, ट्वेल्व का square which is not equal to four square plus nine square, ठीक है, ये इसके इक्वल नहीं है। सो देयरफॉर हम क्या कह सकते हैं कि ये जो तीनों नंबर्स हैं ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है, बराबर। तो यहाँ पे आप लिखोगे कि देयरफॉर कौन कौन से नंबर्स हैं भाई, four nine and twelve, four nine twelve is not a is not a Pythagorean triplet, ठीक है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ठीक, बात समझ में आ गई। तो देखो दोस्तों ऐसे ही आपको सारे सब क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। मैंने आपको दो तो यहाँ पे करके बता दिया, अभी कितने बचे हुए हैं, चार और बचे हुए हैं। तो चलो अब चलते हैं हम लोग अगले पेज पे और इसको सॉल्व करते हैं। तो आ जाइए, चलो थर्ड नंबर का अभी हम देखेंगे तीसरा सवाल, यानी कि तीसरा सब क्वेश्चन। तो देखिए दोस्तों थर्ड सब क्वेश्चन में हमारे पास कौन कौन से नंबर्स है, फाइव, ट्वेल्व और थर्टीन। ओके जी, पाँच, बारह और ये हो गया हमारा तेरह, ठीक है। अब इसका सॉल्यूशन हम करते हैं तो क्या करेंगे देखो, पहले तो हमें ये क्वेश्चन लिख लेना है, एग्जाम में ऐसे ही करना, ठीक है, क्वेश्चन एक बार अच्छे से लिख लेने का। अब क्या करोगे, सबसे बड़े वाले नंबर का स्क्वायर करोगे, which one is greater, so greater number is thirteen. Okay, तो थर्टीन का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा दोस्तों, आप सभी को पता है, है ना, स्क्वायर बेस तक तो आपको याद होगा ही। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आ जाएगा थर्टीन का स्क्वायर यानी कि वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। तो ये मैंने लिख दिया, तो ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर वन, बराबर। रुको एक मिनट, इक्वेशन नंबर वन। फिर आप क्या करोगे, फिर ये जो बचे हुए दोनों नंबर्स है ना, इनके स्क्वायर का सम करोगे, यानी कि क्या लिखोगे दोस्तों, यहाँ पे आपको लिखना है फाइव का स्क्वायर, फिर दूसरा नंबर क्या है बारह, तो यहाँ पे ट्वेल्व का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा दोस्तों ट्वेंटी फाइव, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर। अब इन दोनों को प्लस करो, बताओ कितना आएगा, तो पाँच चार हो जाता है हमारा, एक मिनट, पाँच चार नौ और चार दो छः और यहाँ पर एक वन सिक्सटी नाइन। ये हो गया दोस्तों हमारा इक्वेशन नंबर टू। तो आप देख सकते हो इक्वेशन नंबर वन और टू से हमें क्या समझ में आ रहा है कि ग्रेटर नंबर का स्क्वायर जो बचे हुए दोनों नंबर्स के स्क्वायर का सम है उसके वो इक्वल है। देखो इधर भी वन सिक्सटी नाइन, इधर भी वन सिक्सटी नाइन, यानी कि ये तीनों नंबर्स पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, बस वही सेम फ्रॉम वन और टू, वन और टू से हमें क्या समझ में आया कि थर्टीन का square which is equal to square of five plus square of twelve, ठीक है, ये इक्वल है ना, यहाँ पे हमने लिखा था is not equal to, but यहाँ पे ये इक्वल है, सो देयरफॉर हम क्या कह सकते हैं कि five, twelve and thirteen is a Pythagorean triplet, Pythagorean triplet, triplet, ठीक है। चलो कैसी हमारी राइटिंग बिगड़ रही है, रुकिए हम ठीक करते हैं अभी। पाइथागोरियन ट्रिपलेट, चलो समझ में आ गया अच्छे से, बहुत अच्छी बात है। अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे और <clears throat> जो हमारा अगला सब क्वेश्चन है उसको देखते हैं, यानी कि फोर्थ वन को। तो यहाँ पर हम डालते हैं नंबर फोर और देखते हैं कि कौन से तीन नंबर सभी दिए गए हैं। तो चौबीस, सत्तर और सेवेंटी फोर, देखो ट्वेंटी फोर, सेवेंटी और सेवेंटी फोर आ जाइए। यहाँ पे हम लिखते हैं twenty four, seventy and seventy four, यही था ना, एक बार मैं जरा देख लूँ। हाँ बिल्कुल यही था। अभी इसका सॉल्यूशन यहाँ पे लिखेंगे, फिर हम ये तीनों नंबर्स को ना इधर लाइन से लिख लेंगे। तो कौन कौन से नंबर्स हैं भाई हमारे पास, ट्वेंटी फोर, देखो twenty four, seventy and seventy four, okay. तो क्या करेंगे, इसमें से ग्रेटर नंबर का स्क्वायर करेंगे, यानी कि सेवेंटी फोर का यहाँ पे स्क्वायर आएगा। तो सेवेंटी फोर का स्क्वायर क्या होता है, ऐसे दिमाग में सोच करके तो हम बता नहीं सकते, अब हमें इसके लिए करना पड़ेगा मल्टीप्लाई। चलो कोई बात नहीं, हम कर लेंगे। Seventy four into seventy four, four four सा होता है बच्चे सिक्सटीन, वन आ गया। सेवन फोर सा कितना होता है दोस्तों, ट्वेंटी एट होता है। ट्वेंटी एट प्लस वन करेंगे तो ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। फिर यहाँ पे सेवन फोर सा ट्वेंटी एट, वन आ गया। सेवन सेवन सा forty nine, forty nine plus one करोगे तो फिफ्टी।
यहाँ पे आएगा छह, आठ आठ सोलह एक सत्रह, यहाँ पे आ गया तीन, पाँच तीन सात छह, पाँच तीन सात छह, ठीक है। इसको आप लिख देना दोस्तों इक्वेशन नंबर वन करके। ओके जी, फिर ये जो बचे हुए दोनों नंबर है इनके स्क्वायर का सम करना, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस सेवेंटी का स्क्वायर। तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर जानते हैं आप सभी लोग क्या होता है? मुझे तो याद है, आपको याद नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ना मल्टीप्लाई करके देख लेना क्या होता है, फाइव सेवेंटी सिक्स। आ जाओ आपको करके दिखा देती हूँ वैसे तो। Twenty four into twenty four, four four ज़ा सिक्सटीन वन आया, फोर टू ज़ा एट वन नाइन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, छः आठ आठ सोलह एक सत्रह, देखो पाँच सौ छिहत्तर आया कि नहीं, यानी फाइव सेवेंटी सिक्स आया। ओके, फिर सेवेंटी का स्क्वायर कितना होगा पता है आप लोगों को? सेवन सेवन ज़ा क्या होता है बच्चे, सेवन सेवन ज़ा होता है, ओ क्या हो रहा है ये, देखो सेवन सेवन ज़ा होता है हमारा फोर्टी नाइन, बराबर। अब ये जीरो है ना, तो यहाँ पर आ जाएगा डबल जीरो। आप बोलेंगे डबल जीरो कैसे आ गया? अरे सुनो, देखो सेवेंटी का स्क्वायर मतलब सेवेंटी इंटू सेवेंटी, तो सेवन सेवन सा फोर्टी नाइन, और ये दो ठे जीरो कहाँ पे रखोगे, इधर ही रखना पड़ेगा ना, तो इसलिए यहाँ पर फोर्टी नाइन हंड्रेड आ जाएगा। अब इन दोनों को जरा हम प्लस करके देखते हैं, तो आ जाइए भैया, आ जाइए भाई प्लस करें। देखो four nine double zero plus five seventy six, तो प्लस करो छः जीरो जीरो, छः जीरो छः, फिर यहाँ पे सात पाँच नौ पाँच कितना होता है भाई, नौ पाँच, नौ और पाँच कितना होता है, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, यहाँ पे चार आ गया, इधर पाँच, फाइव फोर सेवन सिक्स, यहाँ पे फाइव थ्री सेवन सिक्स। ओहो मेरे को लगता है यहाँ पे मैंने कुछ गड़बड़ की है, आ जाओ एक बार फिर से मैं देखती हूँ। Seventy four into seventy four multiply करो, फोर फोर से सिक्सटीन वन आया, सेवन फोर से twenty eight, twenty eight plus one करेंगे तो ट्वेंटी नाइन, सेवन फोर से ट्वेंटी एट, इधर टू आ गया, सेवन सेवन से forty nine, forty nine plus two करेंगे तो फिफ्टी वन। ओहो ये मैंने गड़बड़ की थी, आठ आठ सोलह एक सत्रह, यहाँ पे एक आ गया, अच्छा अच्छा अच्छा, फाइव फोर सेवन सिक्स आएगा, ये थ्री नहीं आएगा, ठीक है, मैंने गलती से लिख दिया था, I am so sorry, यहाँ पर ये लिख लेना, ठीक, ओके। फिर इन दोनों को प्लस किया तो कितना आया दोस्तों, फाइव फोर सेवन सिक्स, बराबर। इसको आप लिख देना इक्वेशन नंबर टू। तो देखो भाई यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन और टू से हमें क्या समझ में आ रहा है कि बड़े वाले नंबर का स्क्वायर जो बचे हुए दोनों नंबर्स के स्क्वायर का सम है उसके इक्वल है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि from one and two, one और टू से हमें एक बात में एक बात समझ में आ रही है कि सेवेंटी फोर का स्क्वायर इक्वल है किसके किसके इक्वल है, तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस सेवेंटी का स्क्वायर, इसके ये इक्वल आ रहा है। इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि ये जो ट्रिपलेट है ना दोस्तों, ये हमारा पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि सो देयरफॉर, देखिए so therefore twenty four seventy and seventy four is a Pythagorean triplet, ठीक है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ठीक है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट। आ जाइए।
चलो ये मैंने करके आपको बता दिया, देख सकते हो आप यहाँ पर हमने थर्ड और फोर्थ सब क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया। ऐसे ही आपको एग्जाम में लिखना है, जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन पूछे ना तो ऐसे ही करना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे कुछ और क्वेश्चंस हैं, जरा हम उनको देखते हैं। तो हमने यहाँ पे चार सब क्वेश्चंस कर लिए ना, अब ये पांचवा और छठा है। तो पांचवे में देखना कौन कौन से तीन नंबर्स दिए गए हैं, टेन, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी सेवन, दस, चौबीस और सत्ताईस। आ जाओ, दस, चौबीस और सत्ताईस, ठीक है। पांचवा ten, twenty four and twenty seven. चलो भाई इसका हम सॉल्यूशन कर देते हैं फटाक से और पहचानते हैं कि ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या फिर नहीं है। तो दस, चौबीस एंड सत्ताईस। तो इसमें आप क्या करोगे भाई, इसमें आप एक काम करोगे, सबसे पहले बड़ा वाला नंबर लोगे और उसका स्क्वायर कर दोगे। तो इसमें बड़ा वाला नंबर कौन सा है दोस्तों, ट्वेंटी सेवन। तो आप ना ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर करो। ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर कितना होता है देखो, twenty seven into twenty seven, seven seven सा फोर्टी नाइन, यहाँ पे फोर आ गया, सेवन टू सा फोर्टीन, फोर्टीन प्लस फोर करोगे तो एटीन हो जाएगा, टू सेवन सा फोर्टीन, इधर वन आया और टू टू सा फोर वन फाइव, यहाँ पे नाइन, आठ चार बारह का दो, इधर, अम, सात, सेवन ट्वेंटी नाइन, ठीक है। कितना आएगा बच्चे, सेवन ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। इसको आप लिख देना इक्वेशन नंबर वन करके। ओके जी, कोई बात नहीं, हम लिख देंगे इक्वेशन नंबर वन करके। आगे का बताओ, फिर ये जो बचे हुए दोनों नंबर है छोटू वाले, इसके स्क्वायर का सम करो, टेन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, टेन का square is hundred and twenty four का स्क्वायर is five seventy six. आप सभी को मालूम है, है ना, अभी हमने पीछे भी देखा था। देखो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर is five seventy six, बराबर। अब इन दोनों को हम प्लस कर देते हैं तो बोलिए कितना आएगा, इधर आएगा छः, इधर आएगा, इधर आएगा सात और यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों छः, अगेन छः, है ना। इसको हम लिख देंगे इक्वेशन नंबर टू। तो देखो इक्वेशन नंबर टू और वन से हमें क्या मालूम पड़ रहा है कि बड़े वाले नंबर का स्क्वायर बचे हुए दोनों नंबर के स्क्वायर के सम के इक्वल तो है ही नहीं। यहाँ पे आया सेवन ट्वेंटी नाइन, यहाँ पे आ रहा है सिक्स सेवेंटी सिक्स। तो बताओ क्या यह पाइथागोरियन ट्रिपलेट होगा? चलो अब भी क्या अभी मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर आप, आप लोगों से चाहिए कि क्या ये, ये फिफ्थ वाला सब क्वेश्चन पाइथागोरियन ट्रिपलेट होगा या फिर नहीं होगा। अगर होगा तो यस लिखो, नहीं है तो नो लिखो। चलो फटाफट से जाओ आप कमेंट करो, तब तक मैं यहाँ पे लिखती हूँ फ्रॉम वन एंड टू, ठीक है। तो वन और टू से हमें क्या समझ में आया, हमें एक बात समझ में आई कि ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर, समझिएगा ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर किसके इक्वल है बच्चों, मतलब इक्वल नहीं है, is not equal to ten का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, बराबर। तो इसीलिए हम क्या कहेंगे कि this is not a, not a Pythagorean triplet, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि therefore, uh, ten, twenty four and twenty seven is not a Pythagorean triplet.
Is not a Pythagorean triplet. अच्छे से इसको प्रॉपरली स्पेलिंग थोड़ा देख लेना, ठीक है, क्योंकि इस पाइथागोरियन की जगह कभी-कभी हम जल्दी जल्दी में ना पाइथागोरस लिख देते हैं, इसीलिए ध्यान से देखना है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट। ओके, क्लियर हुआ, अच्छे से समझ में आया ना? चलो बहुत अच्छी बात है, ग्रेट। अब हम बात करते हैं दोस्तों थोड़ा ये लास्ट वाले सब क्वेश्चन की। तो इसमें कौन-कौन से नंबर्स दिए गए हैं जरा हम इसकी तरफ ध्यान देंगे। तो हमारे पास नंबर्स हैं दोस्तों ग्यारह, साठ और सिक्सटी वन, यानी कि इकसठ, ठीक है, इलेवन सिक्सटी और सिक्सटी वन। आ जाइए जल्दी से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये सिक्स्थ वन, इलेवन सिक्सटी और ये हो गया बच्चे आपका सिक्सटी वन। चलो अब इसका सॉल्यूशन हम जरा, अ, देखते हैं कि क्या होगा, क्या ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट होगा, आपको क्या लगता है? तो यस होगा, मुझे मालूम है क्योंकि ये हमने ना एग्जाम्पल्स में भी देखा था। चलो तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले ग्रेटर नंबर का स्क्वायर करेंगे। सो ग्रेटर नंबर इज 61, तो 61 का स्क्वायर करोगे तो बच्चे कितना आएगा, जानते हैं आप सभी लोग कितना आएगा? चलो स्क्वायर करके हमें देखना पड़ेगा क्योंकि 61 का स्क्वायर तो हमने अभी तक, अ, मतलब कहाँ देखा ही है वैसे, तो मल्टीप्लाई करके देखना पड़ेगा। 61 one into sixty one, one one ज़ा वन, वन सिक्स ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, जोड़ो एक, छः छः बारह का दो, एक आ गया, छः एक सात, यानी कि तीन सात दो एक, ठीक है, तीन सात दो एक ये आ गया। अब इसको आप लिख दोगे बच्चे इक्वेशन नंबर वन करके, फिर उसके बाद जो बचे हुए दोनों नंबर्स हैं उनके स्क्वायर का सम करोगे। सो यहाँ पर है हमारा इलेवन, तो इसका स्क्वायर करना प्लस दूसरा नंबर है हमारा सिक्सटी, इसका स्क्वायर करना, तो इलेवन का स्क्वायर हम सभी को मालूम है वन टू वन यानी कि वन ट्वेंटी वन होता है। एंड सिक्सटी का स्क्वायर क्या होगा, तो सिक्स का स्क्वायर क्या होता है, थर्टी सिक्स होता है, है ना, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, और इसका डबल जीरो यहाँ पे ऐड कर देना। आप बोलेंगे डबल जीरो कैसे आया, अरे सुनो सिक्सटी मतलब क्या, सिक्सटी का स्क्वायर यानी क्या, सिक्सटी का मल्टीप्लाई दो बार करेंगे, सिक्स सिक्स होता है बच्चे थर्टी सिक्स, और ये दो जीरो यहाँ पे इसके बगल में आ जाएगा यानी कि थर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। अब इन दोनों को प्लस कर दीजिए तो बताइए कितना होगा। देखो आपको बताती हूँ, three thousand six hundred one twenty one, तो यहाँ पर एक आएगा, यहाँ पे आ जाएगा दो, यहाँ पे सात, तीन सात दो एक आ जाएगा, ठीक है, प्लस करोगे तो। तो बताओ यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों, थ्री सेवन टू वन, इसको आप लिख देना इक्वेशन नंबर वन। ओके भैया लिख देंगे। अब क्या करें हम, तो देखो इक्वेशन नंबर वन और टू से हमें क्या समझ में आया, तो हमने यहाँ पर एक बात समझी कि this is equal to this, यानी कि ग्रेटर नंबर का स्क्वायर। देखो फ्रॉम वन एंड टू, वन और टू से हमें ये समझ में आया कि सिक्सटी वन का स्क्वायर किसके इक्वल है दोस्तों, इलेवन का स्क्वायर प्लस सिक्सटी के स्क्वायर के इक्वल है, है ना, इक्वल है ना। देखो थ्री सेवन टू वन इधर भी आया थ्री सेवन टू वन, यानी कि हम कह सकते हैं कि ये जो तीनों नंबर्स, मतलब ये जो ट्रिपलेट है ना, ये हमारा पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे कि so therefore eleven sixty and sixty one is a Pythagorean triplet. Okay, is a is a Pythagorean ट्रिपलेट। बस बात होती है यहाँ पर खत्म। चलो तो समझ में आया गया आप सभी लोगों को? रुको एक मिनट, हाँ मैं इसको ठीक से कर देती हूँ थोड़ा सा ऐसे। हम्म ये लीजिए, यहाँ पर हमने दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट कर लिया। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करवाने वाली हूँ, तो इसमें टोटल छह सब क्वेश्चंस दिए गए थे, सबके सब मैंने आपको सॉल्व करवा के दे दिए हैं। अभी नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारे आगे वाले क्वेश्चन हैं उनको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। धीरे धीरे करके हमारे जो प्रैक्टिस है टू पॉइंट वन है ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, आप बस लाइन से वीडियोस को देखते रहना, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब लोग अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। बाकी पीडीएफ कहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर भी और हमारे इस एप्लीकेशन में भी, ठीक है। तो चलो बच्चों, सभी को नमस्ते।